वीरों का कैसा हो बसंत,
ठीक है, दोनों लाइंस साथ में गाई जा रही हैं। अब इन तीनों को साथ में गा दो,
वीरों का कैसा हो बसंत।
ठीक है, तो इससे एक Harmony बनती है, इससे एक खूबसूरत सा साउंड करता है। उस गाने को अगर आप ध्यान से सुनेंगे, पहली बार अगर आपने सुना तो नहीं मालूम चला, लेकिन अब अगर आप सुनते हैं ये सारी चीज़ें जानने के बाद, तो आपको उसमें एक मालूम चलेगा कि मैं बताना क्या चाह रहा हूँ। ठीक है,
खुल के जीने का तरीका तुम्हें सिखाते हैं।
एक ऐसा मोबाइल एप्लीकेशन जिसमें रिकॉर्डेड नहीं लाइव क्लासेस होंगी, वन ऑन वन गुरु आपके सामने बैठ के आपको सिखाएंगे। अभी डाउनलोड कीजिए संगीत धारा एस पी डब्ल्यू और सीखिए Sangeet Pravah World की पूरी फैकल्टी से संगीत। Harmony के बारे में कुछ दिन से हम बातचीत कर रहे हैं ऑलरेडी, है ना, कि क्या चीज़ होती है और कैसे गाई जाती है, उसका गानों में किस तरह से यूज़ होता है, शास्त्रीय संगीत में किस तरह से यूज़ होता है, उसके बारे में हम कुछ कुछ चर्चाएं कर रहे हैं, कुछ कुछ बातें कर रहे हैं। अब Harmony, मूर्छना और कैसे वो गाई जाएगी उसमें, और कैसे स्वर संवाद, ये कुछ कुछ शब्द हैं जो संगीत के हैं, शास्त्रीय संगीत के हैं। मूर्छना, ग्राम मूर्छना कह लें उसको, या आपका स्वर संवाद कह लें, ये शास्त्रीय संगीत के, भारतीय शास्त्रीय संगीत के कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जिन पर आज हम बात करेंगे। और वो कैसे Harmony, जो कि एक वेस्टर्न Music का कॉन्सेप्ट है, उसके साथ मिलता है, कैसे कंपेयर होता है और कैसे वो यहाँ इस्तेमाल होगा, है ना, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। कैसे ग्रुप सिंगिंग होती है, जिसको हम आ, हिंदी में कहते हैं वृंद गायन, है ना, वृंद गायन यानी ग्रुप सिंगिंग, वृंदवादन यानी ग्रुप इंस्ट्रूमेंटल, है ना। तो ये चीज़ पर हम बात करेंगे, ये कुछ कुछ चर्चाएं हैं, और कैसे Harmony स्वर में होती है, आकार में होती है, शब्दों में होती है, तो कैसे होता है, ऑक्टेव्स में अलग अलग Harmony होती है तो कैसे गाई जाती है, Harmony गाने का क्या तरीका होता है, क्योंकि ये गायकी जो है, Harmony गायकी है तो वो बैकग्राउंड की है, है ना, ये साथ में नहीं होती, बैकग्राउंड की है, तो कैसे ग्रुप में गाना होता है, कैसे इसको गाना है, उसके बारे में हम आज पूरी चर्चा करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले इस शब्द से ही शुरू करते हैं, Harmony. मैंने आप सभी को पहले भी बताया है कि इसका अगर शाब्दिक अर्थ निकाला जाए, यानी लिटरल मीनिंग निकालो, तो उसका मतलब होता है सद्भाव, सामंजस्य, यानी सब समान होना, है ना, तारतम्य एक दूसरे का बैठना, उसे कहते हैं Harmony, है ना। ये शाब्दिक अर्थ है इसका। अब यही जब शब्द का अर्थ मालूम होना तो उसका एप्लीकेशन भी मालूम होता है। एप्लीकेशन यानी कि वो कहाँ अप्लाई हो रहा है, तो उसका मीनिंग उस अनुसार ही निकलेगा, है ना। जैसे कि हम आ, आ, कुछ देर पहले, कुछ दिन पहले मैं और श्रवण भी हम बात कर रहे थे कुछ कि ये जो रास्ता है, है ना, उसका नाम है, जैसे हर रास्ते का कुछ नाम होता है ना जी, एम जी रोड है ना, जब महात्मा गांधी रोड है ना, ऐसे ही उस जगह का नाम था कुछ फलां, जैसे स्वर्ण, स्वर्ण पथ उसका नाम था कि स्वर्ण पथ उस रास्ते का नाम है। अब हिंदी में उसे पथ बोलते हैं, अंग्रेजी में उसे पाथ बोलते हैं, है ना। ये हम डिस्कस कर रहे थे कि देखो कि कितना सिमिलर चीज़ निकल आई, भाषा दो अलग अलग हैं लेकिन मीनिंग दोनों का सेम निकल रहा है और वर्ड भी कितना सिमिलर साउंड करता है। और उन्होंने बोला कि फिर पार्थ क्या होता है, है ना। श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं हे पार्थ, ये ऐसे डिनोट करते हैं, ऐसे एड्रेस करते हैं उनको। तो पार्थ क्या होता है? तो पार्थ का मीनिंग जब ढूंढा निकला तो मालूम चला कि पार्थ उसे कहते हैं जो कभी भी अपना लक्ष्य नहीं छोड़ता है, जो कभी भी अपना टारगेट नहीं छोड़ता है, जो अपने टारगेट को कभी मिस नहीं करता, उसे पार्थ कहते हैं। क्योंकि अर्जुन धनुर्धर थे तो उन्होंने कभी अपना निशाना नहीं चूका। वो बहुत ही कुशल धनुर्धर थे कि उनका निशाना हमेशा जहां उनको तीर लगाना वहां लगता था। तो इसका मीनिंग ये निकला कि वो रास्ता अपना कभी नहीं छोड़ते हैं, जो उन्होंने मंजिल पानी है वो पाके रहते हैं। तो उसका भी रिलेशन कैसे पथ से ही निकला, पथ से बना पार्थ। तो ये मैंने एग्जाम्पल इसीलिए दिया क्योंकि शब्दों के अगर मीनिंग आपको मालूम है तो उससे आप ऑटोमेटिकली उस कॉन्सेप्ट को समझ पाते हैं। जैसे ये आ, मेरे फादर की एक आदत है कि वो रागों के नाम पर बड़ी चर्चा करते हैं कि अगर उस राग का नाम ये रखा है तो उसकी कोई वजह है। आपको राग का चलन नहीं मालूम है, लेकिन राग के नाम की अगर थोड़ी सी आप चर्चा करें कि यह नाम क्यों रखा गया, तो ऑटोमेटिकली वो चीज़ चलन पर आ ही जाती है, है ना। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं। जैसे उन्होंने बोला अहीर भैरव है, तो अहीर भैरव कोई कहता है कि राग अहीरी जो साउथ की और भैरव जो हमारी भारतीय शास्त्रीय संगीत है उसको मिला के बनाया। लेकिन फिर नाम पे गौर किया तो मालूम चला अहीर मतलब ग्वाले, ये जो एक ज़ात होती है ग्वालों की ज़ात होती है अहीर, है ना। और भैरव हम सब जानते हैं सवेरे का टाइम का राग है, लेकिन ये भी हम जानते हैं कि अहीर भैरव भैरव के बाद आती है। भैरव का जो समय है वो ब्रह्म मुहूर्त चार से सात का है, लेकिन अहीर भैरव उसके बाद आती है, वो राग जो है उसके बाद गाई जाती है। और वो किस समय गाई जाती है? कई प्रकार की भैरव होती हैं, भैरव, फिर वैरागी भैरव, अहीर भैरव। तो वैरागी मतलब वैराग्य, यानी जो राग से वी यानी अलग होते हैं, यानी जो जिनको मोह माया नहीं है वो होते हैं, उन्हें कहते हैं वैरागी, वैराग्य, ठीक है। जैसा कि नाम से ही मालूम चलता है वैराग्य, यानी ये योगियों की राग है, तो ये जाहिर बात है और सवेरे होगी, है ना, क्योंकि ये उस समय की राग है जब पूजा अर्चना ये लोग अपनी साधना करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से रागों के नाम पर चर्चा करो तो रागों का चलन, उनका समय, ये सब भी मालूम चल जाता है, है ना। तो इसीलिए कहता हूँ कि नामों पर चर्चा किया करो तो कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। अभी हमने Harmony की बात करी, उसका मतलब होता है सद्भाव, सामंजस्य, तारतम्य में एक दूसरे के साथ बैठ पाना। वो एक विचार मिलेंगे तो ही वो मुमकिन है ना। अगर आपके मेरे विचार नहीं मिलते हैं तो सामंजस्य नहीं बैठेगा, है ना। उसी तरह से हम जब यहाँ अप्लाई करते हैं तब ये आता है टॉपिक स्वर संवाद का, जिस पर मैं पहले भी एक वीडियो दे चुका हूं, जिसके बारे में पहले भी समझाया हुआ है मैंने, है ना। स्वर संवाद मतलब दो सुर साथ में लगें, अगर इंडिविजुअल एक नहीं दो सुर साथ में लग रहे हैं तो उनको सुन के ऐसा नहीं लगना चाहिए कि अलग अलग सुर लग रहे हैं। उनकी आस, उनका जो सुर है, उनकी फ्रीक्वेंसी है, वो ऐसे बैलेंस्ड मैच करे। जैसे कहते हैं ना टू की टेबल बोलो तो टू फोर सिक्स एट ये सब इक्वल हैं, ये सब उसके मल्टीपल्स हैं, है ना। थ्री का बोलो तो उसके मल्टीपल, अब टू और थ्री अलग अलग हैं, लेकिन टू और सिक्स निकालोगे तो उसका एक मल्टीपल निकलता है, कॉमन निकलता है, है ना। तो इसी तरह से जब सुरों को लगाया जाए तो ऐसा नहीं हो कि ऐसा विरोधाभास पैदा हो कि यार अलग अलग लग रहे हैं सुर, जैसे सा और कोमल रे साथ में लगा दिए तो बड़ा अजीब लगेगा गाने में, लेकिन सा और प साथ में लगाते हैं, हम सब तानपुरे के इस्तेमाल करते हैं, उसमें सा प सा लगता है, उसमें सा म सा लगता है।
दोनों का प्रयोग होता है तो वो ख़राब नहीं लगता है। सा प सा और सा म सा अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि वो एक सामंजस्य बनाते हैं, वो एक Harmony बनाते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो ये होता है स्वर स्वर संवाद। स्वर संवाद मतलब अब ये कॉर्ड्स से कैसे रिलेट करता है वो भी देखिए। शास्त्रीय संगीत और वेस्टर्न दोनों साथ में चल रहा है यहाँ पे, क्योंकि हम टॉपिक Harmony की बात कर रहे हैं तो उसमें हम दोनों की बात कर रहे हैं कि कॉर्ड्स, स्वर संवाद आ रहा है इसमें, आपका Harmony आ रही है और मूर्छना आ रही है। अब उस पर भी आते हैं, मूर्छना, ग्राम मूर्छना क्या होता है वो भी बताऊंगा, पर अभी आपको ये समझ आया। अब जैसे कॉर्ड्स का क्या रिलेशन बैठा स्वर संवाद से, वो भी मैं आपको बताता हूँ। सा और प है ना, ये मैं पहली सफेद से सा प बजा रहा हूँ, सा प, ये साथ में बज रहे हैं, बिल्कुल बेसुरे नहीं लग रहे हैं, है ना। सा लग रहा है, सा म लगाऊंगा तब भी ये भी अच्छा लग रहा है साथ में, है ना। सा ग भी साथ में अच्छा लगता है, लेकिन ये क्लैश करते हैं, यानी जो दो सुर जब आपस में क्लैश करते हैं तो Harmony नहीं बनती है वहां पे, है ना। तो ये आप देखिए, सा ग प लगाऊंगा तो बनेगा, ये Harmony बन रही है यहाँ पे। रे म ध इसमें भी बन रही है, ग प नी और म ध सा। तो बेसिकली कॉर्ड्स जैसे होते हैं उनसे Harmony बनती है और उसी से स्वर संवाद भी हमारा बनता है, है ना। अगर हम शास्त्रीय संगीत में, मतलब ये प्रॉपर स्वर संवाद की परिभाषा नहीं है, मगर थोड़ी बहुत अगर हम समझें तो ये है। अब Harmony कैसे कैसे हो सकती है? सबसे पहले तो ऑक्टेव्स में होती है। सबसे बेसिक Harmony की अगर हम बात करें, जैसे सा सा, हम सब सा गा रहे हैं, है ना, हम चार लोग यहाँ बैठे हैं, हम सा, सा गा रहे हैं। अब हम में से दो लोग नीचे वाला सा गाएंगे और दो ऊपर वाला, तो Harmony बनेगी, है ना। करके देखते हैं, जैसे आप तीनों फीमेल हैं, आप नीचे वाला सा लगाइए, सा, ठीक है। हम दोनों ऊपर वाला लगाएंगे सा, और आपका नीचे वाला सा चल रहा है, ठीक है। सबसे बेसिक Harmony है ये। उसके बाद एक दर्जा इसमें आगे बढ़ते हैं, लो और हाई के अलावा एक मिड भी इंक्लूड करेंगे, यानी आप प लगाएंगे, प, ठीक है। आप बोलिए सा सा सा, आप लोग सब नीचे वाला सा बोलते रहिए, वो ऊपर वाला सा बोल रहे हैं प, ठीक है। तो ये सेकंड टाइप की Harmony होगी जिसमें हमने लो मिड हाई हमने तीनों लगा लिया। अब यही चीज आपकी सुर में हो जाए, जैसा हमने अभी सुर में बोली यानी शब्दों में बोली, यही हम आकार में भी कर सकते हैं, स्वर आकार दोनों में हो सकती है ये। अब इसको थोड़ा और इंक्रीज करो, एक दर्जा और ऊपर बढ़ा दो, बोलेंगे सा, बोलो सा ग सा ग पा सा ग पा सा, ग पा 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 ग पा पा सा ग पा सा, है ना। तो एक दर्जा और बढ़ गया। अब ये मुश्किल रहता है जब लाइव गाया जाता है, क्यों? क्योंकि इसमें सुर का पक्कापन चाहिए। अभी मैंने प लगाने को बोला तो आप दोनों ग पर ही थे क्योंकि उनका ग लग रहा था और ये सा पर गा रहे थे, है ना। तो ये मुश्किल हो जाता है जैसे ही Harmony आती है, Harmony मतलब सुर का पक्कापन चाहिए उसमें आपको, ठीक है। तो ये तो हमारी अक्षरों में हो गई, ये हो गई हमारी आकार में भी हो गई, ठीक है। अब ये चीज़ गाने के पीछे कैसे चलती है वो मैं आपको बताता हूँ। पहले चलिए गाने के पीछे चलने से पहले मैं आपको ये बताता हूँ, अगर वो लाइन कोई हम गा रहे हैं, जैसे मैं आपको उस दिन जब वो गाना भी करा रहा था, ठीक है, तो गाने के शब्द हैं वीरों का कैसा हो बसंत। अब उसकी कॉम्पोजिशन देखिए कैसी जा रही है, वीरों का कैसा हो वसंत, ठीक है, गाइए सब, वीरों का कैसा हो वसंत, ठीक है। अब एक इसकी कॉम्पोजिशन है, वीरों का कैसा हो वसंत, वीरों का कैसा हो वसंत। तीसरी कॉम्पोजिशन है, वीरों का कैसा हो वसंत, करो, वीरों का कैसा हो वसंत। तो आपने देखा ये तीन दर्जों में थी, सेम कॉम्पोजिशन है, उसका पैटर्न था सेम था, तारा रा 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 ना, तारा रा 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 रा, तारा रा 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 रा। तीनों की बांट बराबर है, तीनों की लय सेम है, ठीक है, सुर अलग अलग है लेकिन, है ना। क्या कैसे कैसे सुर अलग है? पहली कॉम्पोजिशन उठ रही है सा से, सा म धा प ग म, और म पे एंड हो रही है। दूसरी कॉम्पोजिशन उठी म से रही है, म ध सा, ये कॉर्ड बन रहा है, म ध सा नी प ध, और ध पे एंड हो रही है। और तीसरी कॉम्पोजिशन उठी ध से रही है, ध सा ग रे नी सा। तो कहाँ से कहाँ से शुरू हो रही है? सा म ध, और एंड कहाँ कहाँ पे हो रही है? म ध सा। तो ये पूरा कॉर्ड बन रहा है, है ना। अब ये एक एक करके कॉम्पोजिशन गाई जाए फिर इसको साथ में गाया जाए, तो मैं आपको सुनाता हूँ। जैसे ये इंडिविजुअल कॉम्पोजिशन है हमारी,
वीरों का कैसा हो वसंत।
ठीक है, फिर ये हमारी सेकंड कॉम्पोजिशन,
वीरों का कैसा हो बसंत।
फिर ये हमारी थर्ड कॉम्पोजिशन।
वीरों का कैसा हो बसंत।
अब एक एक करके इनको मिलाएंगे। पहले हम सिर्फ दो एक साथ गाएंगे, जैसे
वीरों का कैसा हो वसंत, वीरों का कैसा हो वसंत।
और दूसरा, इन दोनों को अगर साथ में गाया जाए तो कैसा बनेगा?
वीरों का कैसा हो बसंत।
ठीक है, दोनों लाइंस साथ में गाई जा रही हैं। अब इन तीनों को साथ में गा दो,
वीरों का कैसा हो बसंत।
ठीक है, तो इससे एक Harmony बनती है, इससे एक खूबसूरत सा साउंड करता है। आपने अगर इंग्लिश वेस्टर्न Song सुने हो, उसमें इस चीज़ का बहुत प्रयोग होता है कि एक लाइन गव रही है, उसके पीछे बैकग्राउंड में वही लाइन गवती है लेकिन अलग स्केल पे थोड़ा सा, है ना। तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि वहाँ कुछ दूसरी राग चल रही है, ऐसा कुछ हो रहा है, नहीं, उसी राग में उमूमन ज़्यादातर यही होता है, उसी राग में उन्हीं सुरों को लिया जाता है जिनसे कि वो आ, उसका Harmony बनेगी। अब जैसे
वीरों का कैसा हो वसंत, वीरों का कैसा हो वसंत,
इसके साथ ये लगाएंगे तो हो सकता है क्लैश करे, है ना। और क्लैश ना हो इसी के लिए Harmony को गाने का क्या तरीका है, Harmony फ्लैट गाई जाती है, कोई हरकत कोई मुर्की नहीं। जब ग्रुप में भी कोई चीज़ गाई जाती है तो ऐसा होता है कि जो भी चीज़ आप गा रहे हो फ्लैट गाते हो आप, है ना। मैंने आपको ग्रुप गवाया तो मैंने यही बताया कि उसको फ्लैट गाओ। क्यों फ्लैट गाना है? ताकि सबका समान साउंड करे, क्योंकि एक के हरकत आएगी दूसरे के नहीं आएगी तो क्लैश करेगा, है ना। इसीलिए उमूमन ऐसा होता है कि ग्रुप की चीज़ें प्लेन एकदम, और अगर मुर्कियां हैं तो फिर सबकी सेम आनी चाहिए, तभी अच्छी लगेगी, वरना अच्छी नहीं लगेगी। Harmony में भी यही है, जो जो लाइन गाई अगली वाली जो ऊपर चल रही है वो भी उतनी ही फ्लैट होगी। तो ये हमने देखा ऐसा होता है। दूसरी Harmony कैसे होती है, ये तो हो गई कि वर्ड टू वर्ड चल रही है साथ में। एक होती है कि एक मेन लाइन कुछ चल रही है पीछे और उसके पीछे आलाप में Harmony चल रही है, है ना। जैसा कि मैंने आपको सुनाया था, लाइन है,
आ रही हिमाचल से पुकार,
है ना, गाइए लाइन,
आ रही हिमाचल से पुकार।
तो इसके पीछे Harmony चल रही है,
आ रही हिमाचल से पुकार,
है ना। बैकग्राउंड में मैं आलाप गा रहा हूं तो ये भी एकदम फ्लैट होता है, ऐसा नहीं कि इसमें भी हरकतें होंगी। क्यों? क्योंकि ये लाइन से क्लैश नहीं होना चाहिए। तो ये स्वर संवाद ये समझना पड़ता है, कॉर्ड्स को समझना पड़ता है, तब जाके आप Harmony बना पाते हो कोई भी चीज़ की, है ना।
तो ये कुछ कुछ चीज़ें हो गई। अब एक चीज़ मैं आपको समझाता हूँ मूर्छना से और स्वर संवाद से ही। एक मेरा अपना एक अनुभव रहा था, और ये भी अनुभव कैसे हुआ इसको देखिए आप। सवेरे सवेरे रियाज कर रहे हैं भैरव थाट में, तो मैं भैरव थाट में अपना पहली काली से रियाज कर रहा हूँ और मेरे ही सामने बैठकर एक फीमेल जो चौथी काली से भैरव थाट में रियाज कर रही है। तो वहां मालूम कैसे चला मुझे कि वो क्लैश नहीं हुए वहां पे सुर और मिलते चले गए, जबकि वो उसका स्केल अलग है, मेरा स्केल अलग है, दो अलग अलग स्केल्स हैं। लेकिन जब बाद में उसका संशोधन किया, एनालिसिस किया, एनालिसिस किया तो मालूम चला कि पहली और चौथी इसका आपस में रिलेशन है। पहली का पंचम चौथी बनता है, ये सा है तो इसका पंचम बनेगा ना चौथी। तो पहली चीज तो ये कि ये क्लैश नहीं करेगा। लेकिन यही ये होता कि मैं पहली से गा रहा हूं और आप साढ़े चार से रियाज कर रहे हैं तो तकलीफ होती, क्योंकि क्लैश करता। लेकिन आपने अगर यहां से किया तो दिक्कत नहीं आएगी। अगर मैं दूसरी से गा रहा हूं और आप पांचवी से रियाज कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, हम दोनों साथ बैठकर रियाज कर सकते हैं दो अलग अलग स्केल से। लेकिन यही हो कि आप पहली सफेद से गा रहे हैं, मैं पहली से गा रहा हूं, तो हम साथ में नहीं गा सकते, है ना। तो ये चीज़ होता है जब दो अलग अलग स्केल से भी साथ में गाना, तो ये तो वहां क्या हुआ, वो भैरव लगा रहे हैं और मैं भैरव लगा रहा हूं, तो दोनों अलग नहीं लगे। क्यों? देखिए ये दो अलग अलग स्केल से भैरव है, सा रे ग म प ध नि सा, और चौथी से सा रे ग म प ध नि सा। तो अब ये क्लैश क्यों नहीं हुआ? क्योंकि सा सा मैच किया तो सा प बना, रे ध मैच किया तो भी सा प बना है, ये दूसरी सफेद का पंचम बनता है, ये ये भी सा प बना, ये भी, ये भी, है ना। तो ये सापा सापा बनते गए। तो ऐसा भी होता है अक्सर कि दो सेम that अगर दो अलग अलग स्केल से बज रहे हैं तो कई बार वो मैच भी कर जाते हैं, लेकिन उसके लिए ये षड्ज पंचम और षड्ज या तो मध्यम, ये ग्राम बनना चाहिए। अब आते हैं हम ग्राम मूर्छना पर। ये ऐसे आया है टॉपिक यहाँ पे। ग्राम होता है अंश स्वर, यानी मेन हमारा सा, ये जो सा है इसको कहते हैं सा, ठीक है। ये हमारा मूल सुर है, अंश सुर है, स्केल पिच जो भी आपको इसे कहना है, इसे हम ग्राम कहते हैं। अब यहां से आप ये देखिए, कई बार आपने ये महसूस किया होगा ये, और ये आपने क्यों महसूस किया होगा बराबर से, क्योंकि आपने थाट और स्केल सीखे हैं तो आपको ये चीज़ मालूम होगी। पहली काली से मैं भैरवी अगर बजाऊं, सा रे ग म प ध नि सा नि ध प म ग रे सा, ठीक है। अब आप देखिएगा, थोड़ा सा अचंभा आप महसूस करेंगे, पहली काली के म से वही सुर लगाते हुए, उन्हीं फ्रीक्वेंसीज को बजाते हुए अगर मैं म को सा मान लूं तो थाट बदल जाता है वहां से। और कौन सा थाट निकल के आया? सा रे ग म प ध नि सा नि ध प म ग रे सा।
ये हमारा आसावरी थाट है जो कि तीसरी काली से है। देख रहे हैं आप, ये दोनों अलग अलग थाट लेकिन अलग अलग स्केल से अगर साथ में बजाते हो तो प्रॉब्लम नहीं लगेगी, वो बेसुरे नहीं लगेंगे। इसे कहते हैं मूर्छना हो जाना। ग्राम मूर्छना, ग्राम बदल देने से मूर्छना होती है, यानी थाट बदल जाता है। इसका बहुत फेमस एग्जाम्पल है जो शा, सारे शास्त्रीय संगीतकार गाने वाले लोगों को मालूम है कि पांच रागें सिर्फ सुर बदल देने से एक के बाद एक बन रही हैं। कैसे? सा पहली काली का हम ले रहे हैं, स्केल कोई सा भी हो सकता है, मैं अभी आपको ऐसे ही लेके दिखा रहा हूं। सा से हम गाते हैं भूपाली, सा रे ग प ध सा ध प ग प ध प ग रे ध सा रे। अब रे को मैंने सा माना है तो क्या क्या सुर है? रे ग प ध सा रे रे सा ध प ग ग रे। अब इनकी जगह ये जो शब्द बोले इनको ना बोल के इनकी जगह सारे, अगर सा मान लिया इसको तो क्या क्या सुर बने, स्केल बदल चुका है अब ये। सा रे मा प ने सा ने प म रे ने सा। फ्रीक्वेंसीज दूसरी नहीं लगाई है, नोट्स वही लग रहे हैं, साउंड वही लगेगा, सिर्फ नाम बदल गया, स्केल बदल गया, तो यहां से राग बदल गई, यह आपकी मेघ हो गई। अब ग को सा मान लो, ग प ध सा रे गा। अब इसको सारे अगर सा, सा मान के बोलूं तो सा ग म ध नि सा नि ध म ग म ग सा ध नि सा, ये मालकौंस बन गई। यहां से राग बदल गई, सुर एक भी नहीं बदला अभी तक, मैंने उन्हीं सुरों को ले रहा हूं। ये प को सा मान लिया, सा सा रे म प ध सा ध म रे सा, <clears throat> सा रे म प सा रे म प ध सा ध प म रे सा रे ध सा, ये दुर्गा बन गई यहाँ से। सेम राग है, अलग मतलब सेम सुर से अलग राग बनी। अब ध को सा मान लो, सा ग म प ग म प नि सा नि प म ग म प ग म ग सा, ये राग धानी बन गई। तो आपने देखा सुर नहीं बदले गए, सिर्फ सा बदला गया और राग बदली। इसको कहते हैं मूर्छना। ये मूर्छना का फर्क होता है, आपका सुर वही रहेगा। तो ये इससे भी आपके कॉर्ड्स में, Harmony में मदद मिलती है। तो ये कुछ कुछ टॉपिक्स शास्त्रीय संगीत के हैं और वेस्टर्न Music के हैं, Music के हैं, लेकिन तब भी कोलाइड कर रहे हैं आपस में, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ हो गई। ग्राम मूर्छना हमने समझा, वर्ड Harmony हमने समझी, आकार की हमने समझ लिया, स्वर संवाद से क्या रिलेशन बैठा इसका, है ना। अब आखिर में मैं आपको एक फिल्मी गाने का एग्जाम्पल देता हूँ, जैसा मैंने उस समय भी आपको दिया है ना। ए आर रहमान साहब का गाना है जो कि Dil Bechara मूवी का है, उसमें गाना है खुल के जीने का तरीका। अब उस उस गाने को अगर आप ध्यान से सुनेंगे, पहली बार अगर आपने सुना तो नहीं मालूम चला, लेकिन अब अगर आप सुनते हैं ये सारी चीज़ें जानने के बाद, तो आपको उसमें एक मालूम चलेगा कि मैं बताना क्या चाह रहा हूँ, ठीक है।
गाना ज़्यादा नहीं चलाऊंगा, नहीं तो कॉपीराइट का दिक्कत है, इसीलिए मैं सिर्फ इतना सा चलाया और आपको बताया, सुनने को कहा। अभी बाकी जो ऑडियंस है हमारी वो खुद पूरा गाना सुने, इसको लिंक मैं आपको दे ही दूंगा डिस्क्रिप्शन में। ये गाना सुन के कुछ अलग है इसमें जो उमूमन गानों में नहीं होता है, है ना। वो ये है कि ये डुएट गाना है, बहुत सारे गाने डुएट होते हैं, लेकिन डुएट गाना होने के बावजूद इसमें दोनों लोग से सेम लिरिक्स गा रहे हैं, लेकिन कॉम्पोजिशन अलग अलग गा रहे हैं, कॉम्पोजिशन सेम नहीं गा रहे हैं वो दोनों, है ना। अभी जैसे मैंने आपको अगर मैं गवाऊं तो ठीक है, ये मेन उसकी रूट कॉम्पोजिशन है। खुल के जीने का तरीका तुम्हें सिखाते हैं, ठीक है। तो अगर हम दोनों गाएंगे तो हम दोनों सेम कॉम्पोजिशन गाएंगे, खुल के जीने का तरीका तुम्हें सिखाते हैं, लेकिन ये लाइन मेल सिंगर गा रहा है और फीमेल गा रही है, खुल के जीने का तरीका तुम्हें सिखाते हैं। कॉम्पोजिशन ही अलग है बिल्कुल, लेकिन दोनों साथ में गा रहे हैं तब भी बुरा नहीं लग रहा है, क्योंकि Harmony बन रही है वहां पे। वो नोट्स ऐसे इस्तेमाल किए गए कि वो पैरेलल चलेंगे तो बुरे नहीं लगेंगे। वही सा प सा ग सा म रे म रे ध, है ना, ग नी, समझ रहे हैं। तो इसके लिए मैंने आपको ये ये एग्जाम्पल है। ऐसे कोई कई गाने मिलेंगे, लेकिन मुझे ये इकलौता गाना ऐसा मिला जो पूरा ही Harmony में है, है ना। उमूमन Harmony का प्रयोग बहुत कम होता है ग्रुप में, बैकग्राउंड में पीछे चल गया तो चल गया, है ना। जैसा कि अभी मैं आपको जो गाना रिकॉर्ड कर रहा था उसमें भी हो रहा था कि जो जो लाइन हम गा रहे थे, वर्ड्स एक तो गव रहे हैं, उसके पीछे आकार में कुछ चल रहा है, ठीक है, तो वो Harmony बनती है। लेकिन ये वर्ड Harmony बन रही है जिसमें कट टू कट हर वर्ड की, हर लाइन की सेम कॉम्पोजिशन उन्होंने ढूंढी, पैरेलल कॉम्पोजिशन, या यूं कहें इसको ट्विन कॉम्पोजिशन, इसकी जुड़वां कॉम्पोजिशन जो साथ में चलेगी और बुरी नहीं लगेगी, है ना। ये खास बात है। तो ये आप एक्सपेरिमेंट्स करते हैं तब जाके कुछ यूनिक बनते हैं आप, वरना वही चार चीज़ें अगर आपको मालूम है, आपने गाने रट लिए, गाने याद कर लिए, तो आप सेम तरह से गाओगे, सेम तरह से गाने बनाओगे, आपका हर गाना, हर दूसरा गाना नया नहीं लगेगा। नया तब लगेगा जब उसमें ये लय, ताल, Harmony, ये जो स्वर संवाद है, मूर्छना, इन सब का प्रयोग हो। मूर्छना के ऊपर भी मैंने कई बार पहले बोला है कि आ, कई Ghazals हैं, कई गाने ऐसे हैं जो मूर्छना का प्रयोग करके बनते हैं, है ना। एक राग उनका स्थायी अलग राग में और अंतरा अलग राग में, लेकिन तब भी भद्दा नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने सुर दूसरे नहीं यूज़ किए, है ना। जैसे मैं फॉर एग्जांपल लेता हूं, ये मैंने पहले भी समझाया है, अहीर भैरव चलती है, सारे ग म प ध ने सा रे सा ने द म प ध ने द प म ग रे ने सा, ठीक है, ये अहीर भैरव है। सारे मा सा रे नि सा रे ग म रे सा ध नि ध प म प ध नि सा ग म ध प ग म रे नि सा। यहाँ से तीसरी से चारुकेशी हो गई है। सा नि ध प सा रे ग म म रे नि सा ध नि रे सा। अगर आपको रागों का नहीं भी पता है तब भी आपको फ्रीक्वेंसीज तो मालूम चल रही है ना कि अलग कुछ नहीं लगी, वही सेम फ्रीक्वेंसीज गाई मैंने, कोई सुर दूसरा यूज नहीं किया, लेकिन सा बदल के दो अलग अलग रागें मैंने आपके सामने पेश की। तो इसमें कई सारी गज़लें बनी। गुलाम अली की गज़ल है इसमें, फिर उसी रह गुजार पर शायद मिल सकें हम मगर शायद। तो स्थायी तो उनका यहाँ से पहली काली से हो गया, लेकिन उनके शेर आए तो उन्होंने तीसरी को सा मान के वहां से राग बदल के गाया, जान पहचान से भी क्या होगा, जान पहचान से भी क्या होगा। और फिर स्विच, राग स्विच कर दी, आ, फिर भी फिर भी ऐ दोस्त गौर कर शायद, है ना। तो इस तरह से रागें बनती हैं, इस तरह से आप देख रहे हैं गायकी बनती है, गाने बनते हैं जिसमें कि मूर्छना का इसका प्रयोग होता है। एक और आपको एग्जाम्पल अगर मैं दूं, जसरंगी, पंडित जसराज जी का क्रिएट किया हुआ एक चीज़ है, एक एक परफॉर्मेंस है जिसमें क्या होता है, दो अलग अलग रागें गाई जा रही हैं, बिल्कुल अलग अलग रागें, दो अलग अलग स्केल से मेल और फीमेल सिंगर गा रहे हैं, लेकिन पैरेलल एक ही परफॉर्मेंस में गा रहे हैं। एक राग परफॉर्म करना, सामने वाला एक राग नहीं परफॉर्म कर रहा है, दो अलग अलग रागें चल रही हैं, दो अलग अलग लोग बैठे हैं, सेम टाइम पे, सेम ताल में, सेम शब्दों को गा रहे हैं, वो बुरा नहीं लग रहा है। क्यों? क्योंकि वहां पे पूरा वही Harmony बन रही है, है ना। जो मैंने छोटा सा एग्जाम्पल पिछली बार भी दिया था जब मैं आया था, एक गज़ल में गा रहा था जो कि आभोगी में थी, तो आभोगी और कलावती कैसे मिल रही है साथ में, ये मैंने पहले भी बताई है। सा रे ध सा रे ग रे ग सा रे ध सा ग म ध सा ध म ग म ग रे ग ग रे ग सा रे ध सा ग म सा ग प ध नि द प ग सा ने सा ग सा ने द प ध ग प ध सा। ये कलावती है तीसरी से, म ग रे सा रे ध सा रे ग। तो यही मेरा सा भी बन जाता है, यही मेरा प भी बन जाता है, है ना। तो वो फीमेल जो गा रही हैं वो अपने स्केल से आभोगी गा रही हैं, मेल उसी उसका कोई दूसरा सुर को सा मान के वहां से कलावती गा रहे हैं, है ना। तो ये चीज़ होती है। ये Harmony भी इसी में है, कॉर्ड्स भी इसी में आ रही है, सारी चीज़, स्वर संवाद भी इसी का टॉपिक है, ग्राम मूर्छना भी इसी का टॉपिक है। तो ये बहुत वास्ट और बहुत बड़ा टॉपिक है अगर आप इस चीज़ को समझने जाएं। आपको ये नहीं कि Harmony अगर गाने को कह दी तो वाह चलो आपको मैंने कह दिया ये दो सुर लगा दो, ठीक है। आपको पता ही नहीं कि Harmony मतलब क्या, Harmony हो कैसे रही है, है ना। तो इसीलिए मैंने सोचा कि इसको थोड़ा बड़ा टॉपिक है तो विस्तार से ही समझाया जाए। और जाहिर बात है ये अभी मैंने जितना समझा दिया तो हो नहीं सकता है कि आपको पूरा समझ आ गया और इसे आप अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, है ना। ये it's a matter of experience कि धीरे धीरे जब और चीज़ों सीखोगे तो मालूम चलेगा कि तोड़ी और ललित इन दोनों में क्या रिलेशन है, कि पहली से अगर आप ललित गाओ तो आप तीसरी से तोड़ी बना सकते हो, स्केल बदल के सेम सेम परफॉर्मेंस में दो रागें एक साथ गा, गा सकते हो। तो ये बहुत सारी चीज़ें मुमकिन है और गाने में भी बड़ी खूबसूरती है। ये बारीकियाँ, ये डिटेल है जो आपको आपकी गायकी को यूनिक बनाती हैं, है ना। सिंपल सिंपल गाने तो सब बनाते हैं, है ना। ये वही बात है ना कि भाई आपकी कॉम्पोजिशन देख के सामने वाला उसमें रुक जाए वहाँ कि अरे इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, इसमें इतनी बारीकियाँ, इसमें डिटेल है, उसका एनालिसिस करते करते उसको महीनों लग जाए, तब तो बात है, तब तो ऐसा आपने कुछ किया जो यूनिक है, ठीक है। तो ये वो चीज़ है, Harmony से इतनी सारी चीज़ें बन रही हैं और Harmony का आप कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं वो आपके ऊपर है, ठीक है।